Hello friends, welcome once again in Sunder Sir's classes. How are you friends? Hope you all will be fit and fine. स्वागत है दोस्तों, मैं Sunder sir, आप सबका एक बार फिर स्वागत है Sunder Sir's Classes में। तो स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक जो हमारी सीरीज़ कंटिन्यू है, उसी सीरीज़ के अंतर्गत आज का हमारा टॉपिक है वो हमारा है BASIC ENGLISGH VOCAB STEP 5, या जिसे आप क्लास 5 कह सकते हो या डे 5 कह सकते हो, कि अगर आप इस सीरीज़ में लगातार मेरे साथ बने रहते हैं तो मैं इस बात के लिए दावा करता हूं कि बहुत जल्दी आप एक बहुत ही अच्छी सॉलिड और फ्लुएंट इंग्लिश रिटन और स्पोकन दोनों में आप बहुत जल्दी जो है वो एक परफेक्ट होने जा रहे हैं। आप बने रहिए मेरे साथ, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए, इसे शेयर भी कीजिए। इसे अगर सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को तो सब्सक्राइब इसे अभी कर लीजिए। तो स्टूडेंट, हमारी जो ये सीरीज़ है ये बेसिकली उन स्टूडेंट्स के लिए शुरू की गई है जो स्टूडेंट्स बिल्कुल ज़ीरो से, स्टार्टिंग से, बिगिनिंग से या बिल्कुल बेस से इंग्लिश को सीखना चाहते हैं। तो इस सीरीज़ में अगर आप कंटिन्यू मेरे साथ बने रहते हैं तो इसके लिए मैंने as I have already promised you that you will be get success very soon. तो लीजिए फ्रेंड्स, हम शुरू करते हैं हमारा आज का ये लेसन। तो आज का हमारा जो लेसन है इसमें मैं आज आपको कुछ एक बहुत ही इम्पोर्टेंट और जो कॉमन वर्ड्स हैं जो अक्सर हमारे सामने आते हैं डे टू डे लाइफ में, आपके स्कूल में, क्लासरूम में, आपके हाउस पे, ये ऐसे वर्ड्स हैं जो आपके सामने आते हैं। तो आज हम इन्हीं वर्ड्स की इंग्लिश सीखेंगे और साथ में बोलना सीखेंगे इनको कि इनको बोलते कैसे, इनकी प्रोनाउंसिएशन क्या है और इनका मीनिंग क्या है, और इन्हें हमें जो है एक सेंटेंस के अंदर इनका यूज़ करके भी हम इसका मीनिंग अच्छी तरह से जान पाएंगे। तो लीजिए, सबसे पहला हमारा जो वर्ड्स आता है वो आता है बिहाइंड। बिहाइंड, इसको बोलना भी आप ज़रूर सीखें। बिहाइंड, बिहाइंड का मतलब होता है पीछे, किसी एक चीज़ के पीछे, एक के पीछे। जस्ट लाइक एग्जांपल, जैसे सिट बिहाइंड हिम, उसके पीछे बैठो, या उसके पीछे से बिहाइंड द हाउस, घर के पीछे। He is standing behind me, मेरे पीछे खड़ा है। तो पीछे के लिए हम बिहाइंड वर्ड यूज करेंगे। नेक्स्ट वर्ड हमारा लेते हैं हम in front of. In front of के सामने। बिहाइंड का बिल्कुल ये उल्टा होता है। इन फ्रंट ऑफ के सामने, मीनिंग क्या होता है? के सामने, किसी चीज के सामने होती है, उसके लिए हम यूज करते हैं। जैसे there is a tree in front of my house, कि मेरे घर के सामने एक पेड़ है।
He parked his car in front of my gate, उसने मेरे गेट के सामने पार्क, जो कार जो है वो पार्क कर दी, तो इन फ्रंट ऑफ के सामने। अगला वर्ड हमारा आता है बिसाइड। देखिए ये बड़े कॉमन से वर्ड है जो मैं बता रहा हूँ, इनमें थोड़ा-थोड़ा डिफरेंस है। तो इन, तो स्टूडेंट्स इन वर्ड्स को आप अपने नोटबुक में लिख लीजिए और इन्हें याद भी कर लीजिए, क्योंकि जब भी आपको बोलने की ज़रूरत पड़ेगी या फिर आप लिखते समय इन वर्ड्स की आपको आवश्यकता पड़ेगी। नेक्स्ट वर्ड हमारा बिसाइड। बिसाइड का मतलब होता है पास, नियर, नज़दीक, बगल में। तो इसके लिए हम कह सकते हैं जो बिल्कुल नज़दीक कोई चीज़ हमारे होती है उसका होता है बिसाइड, पास, नज़दीक। Just like he is sitting beside me, वो मेरे पास बैठा है, वो मेरे नज़दीक बैठा है। तो यहाँ हम इस प्रकार से कह सकते हैं कि बिसाइड का मतलब होता है नज़दीक या पास। अगला वर्ड हमारा है बिफोर। बिफोर का मतलब होता है पहले, जैसे कोई काम पहले, just like think before you speak, यानी कि बोलने से पहले सोचो, यानी कि हम कहते हैं ना पहले सोचो फिर बोलो। तो बिफोर का मतलब होता है पहला, यानी बोलने से पहले सोचो, थिंक बिफोर का मतलब पहले। नेक्स्ट वर्ड हम लेते हैं हमारे पास हेयर, बहुत ही कॉमन वर्ड हमारा हेयर। हेयर का मतलब जो है हमारे पास होता है यहाँ। जब हम इसका प्लेस के लिए यूज करते हैं तो हेयर का मतलब होता है यहाँ, और इसका हम जैसे ही इज हेयर, वो यहाँ है। I am here, मैं यहाँ हूँ। माई कार इज हेयर, मेरी कार यहाँ है। या इसके लिए कम हेयर, यहाँ आओ, तो कम हेयर, यहाँ के लिए प्रयोग करेंगे हम हेयर। उसी प्रकार से नेक्स्ट हमारा होता है देयर। देयर के लिए देखिए, देयर वैसे तो इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट के रूप में भी आता है, लेकिन मेनली जब हम इसको यूज करें तो देयर का मतलब होता है वहाँ। जैसे हेयर यहाँ, यहाँ का वहाँ, वहाँ के लिए देयर। जैसे गो देयर, गो देयर, वहाँ जाओ, दूर के लिए हम देयर का प्रयोग करते हैं, नज़दीक के लिए हम यहाँ का प्रयोग करते हैं, हेयर का प्रयोग। जैसे देयर ही गोज, तो यहाँ हम देयर का भी यूज हमने यहाँ करना सीखा है। देयर का मतलब जो कॉमनली इसका मतलब हम कह सकते हैं वहाँ के लिए प्रयोग हम करते हैं। नेक्स्ट वर्ड हम लेते हैं बिटवीन। बोलना सीखिए, बिटवीन। बिटवीन, बिटवीन का मतलब होता है देखिए बीच में। बीच में का मतलब क्या होता है? दो चीजों के बीच में। ये अंतर आपको समझना है। बिटवीन आता है तो दो चीजों के बीच में कोई चीज होती है तब हम, जैसे I put the marker between my two fingers, between my two fingers, दो उंगलियों के बीच में। तो यहां जैसे Rita sits between two girls, Rita दो लड़कियों के बीच में बैठी है। तो बिटवीन का मतलब होता है दो चीजों के बीच में। नेक्स्ट वर्ड हमारा है भाई अमंग। अमंग का मतलब भी बीच में होता है, बट इसका मतलब होता है बहुत सारी चीजों के बीच में, यानी दो से ज्यादा चीजों के बीच में। जैसे देखिए distribute the sweets among children, among यानी कि ये मिठाई बच्चों में बांट दो, बच्चों के बीच में बांट दो। तो अमंग का मतलब हो गया मोर देन टू, दो से ज़्यादा के लिए हम प्रयोग करेंगे इसका। नेक्स्ट वर्ड हम लेते हैं हमारा फार। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? फार। फार का मतलब होता है दूर के लिए प्रयोग करते हैं। फार दूर कोई चीज होती है, जैसे my house is so far from here. Far कि दूर, मेरा घर यहां से सो फार बहुत दूर है, सो फार। फार के बाद हमारा आता है नियर। इसका उल्टा नियर का मतलब होता है नजदीक। नियर का मतलब क्या होता है? नजदीक। तो जैसे हम कहते हैं my he lives near the bus stand, वो बस स्टैंड के नजदीक रहता है। कम नियर मी, मेरे पास आओ। तो नियर का मतलब यहाँ पर पास के लिए प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट वर्ड हम देखते हैं हमारे पास क्या है, ऑलवेज। ऑलवेज, ऑलवेज का मतलब सदा, हमेशा, सदा या हमेशा। इसका प्रयोग हम करते हैं सदा या हमेशा के लिए। जैसे always speaks the truth, always speak, speaks नहीं स्पीक आएगा, ऑलवेज स्पीक द ट्रुथ कि सदा सत्य बोलो, ऑलवेज स्पीक द ट्रुथ। तो ऑलवेज का मतलब होता है हमेशा या सदा। Always work hard, he come, he always comes to my house, वो हमेशा या ऑलवेज सदा मेरे घर आता है। तो यहाँ ऑलवेज का मतलब होता है सदा या हमेशा। लीजिए फ्रेंड्स, कुछ और वर्ड्स इसी, अ, कड़ी में आगे जोड़ते हैं। आगे हमारा वर्ड आता है नेवर। नेवर का मतलब होता है कभी नहीं। ये सेंटेंस में हमेशा नेगेटिव सेंटेंस में यूज़ किया जाता है। इसका मीनिंग भी नेगेटिव ही होता है, अर्थ होता है कभी नहीं। Just like never tell a lie, कभी झूठ मत बोलो। तो नेवर का मतलब नहीं, नेगेटिव में आता है, इसका प्रयोग ना के लिए प्रयोग किया जाता है। दूसरा वर्ड आता है हमारा, देखिए मिलता जुलता वर्ड है एवर। एवर का मतलब होता है कभी, कभी। Just like has he ever called you, क्या उसने कभी तुम्हें फोन किया। तो एवर का मतलब कभी, और आमतौर पे एवर का यूज जो है वो लगभग इंट्रोगेटिव सेंटेंस के अंदर भी इसका यूज किया जाता था। एवर का मतलब होता है कभी। नेक्स्ट हम लेते हैं आफ्टर। जैसे पहले बिफोर था, पहले आफ्टर का मतलब होता है बाद में, आफ्टर बाद में, बाद में। जैसे he will join after lunch, कि वो लंच के बाद हमें ज्वाइन करेगा। He will reach here after two o'clock, दो बजे के बाद, यानी आफ्टर का मतलब होता है बाद में, के बाद चीज के लिए। नेक्स्ट हमारा होता है देखिए ऑलमोस्ट। ऑलमोस्ट का मतलब होता है लगभग, यानी कि कोई भी चीज लगभग पूरी हो चुकी हो या कोई भी काम जो लगभग पूरे होने की लगभग स्थिति तक पहुंच चुका होता है, तो उसके लिए हम प्रयोग करते हैं ऑलमोस्ट, लगभग या पूर्णतया लगभग। जैसे I have almost done the work, मैंने लगभग काम पूरा कर लिया है। तो ऑलमोस्ट का मतलब होता है अप्रोक्सीमेटली अप टू फिनिश, कि लगभग पूर्णतया की श्रेणी में। नेक्स्ट वर्ड हमारा होता है देखिए एनीबॉडी या एनीवन। ध्यान रखना इसमें एनीबॉडी भी आ सकता है या any one, anybody any one, इसका मतलब होता है कोई। और ये ध्यान रखना है कि एनीबॉडी या एनी वन का प्रयोग इंट्रोगेटिव सेंटेंस यानी कि प्रश्न पूछने में ही प्रयोग लगभग इसका किए, किया जाता है। तो एनी वन या एनीबॉडी, जैसे इज एनी वन देयर, क्या कोई है, is there anyone in the house, क्या घर में कोई है। तो हम क्वेश्चन के लिए इसका प्रयोग करते हैं। एनीवन का मतलब कोई, तो आमतौर पे इंट्रोगेटिव सेंटेंस में इसका प्रयोग किया जाता है एनीवन। अब आगे बात है समवन या समबॉडी, इसका मतलब भी कोई, ये पॉजिटिव में होता है, ये हमारा अफर्मेटिव सेंटेंस में होता है, ये इसका बिल्कुल उल्टा होता है, ये प्रश्न पूछने में और ये हमारा सिर्फ बताने के लिए, just like somebody lives here, यहाँ कोई रहता है, तो समबॉडी जो है यहाँ हम समवन या समबॉडी एक ही बात है, जिसका अर्थ भी क्या होता है, कोई। नेक्स्ट वर्ड हमारा होता है देखिए नो वन या फिर नो बॉडी। देखिए नो वन या नो बॉडी मतलब यही होता है, इसमें भी कोई नहीं। और ये आपको पता है कि जब नो लग गया तो ऑटोमेटिकली आपको पता है कि ये सेंटेंस नेगेटिव सेंस देता है। तो हमारे पास क्या हो जाएगा, नो वन लाइक्स हिम, उसे कोई पसंद नहीं करता। नो बॉडी लिव्स हेयर, यहाँ कोई नहीं रहता। तो यहाँ नो वन और जो नो बॉडी या नो वन जो होता है वो नेगेटिव सेंटेंस में ही प्रयोग किए जाते हैं। इसके बाद हमारा वर्ड आता है नेक्स्ट हमारा एनीवेयर। एनीवेयर का मतलब होता है मीन्स uh, कहाँ, कहीं, और ये भी सेंटेंस इंट्रोगेटिव के अंदर ही पूछा जाता है। जैसे have you found him anywhere, क्या तुम्हें वो कहीं मिला। तो एनीवेयर का मतलब कहीं, तो यहाँ जो सेंटेंस में कहाँ, एनीवेयर का मतलब भी क्या होता है, कहीं। इस प्रकार हम इसका प्रयोग कर सकते हैं। जैसे I, I didn't see him anywhere, मैंने उसे कहीं नहीं देखा। तो ये नेगेटिव सेंटेंस के अंदर भी आमतौर पे नेगेटिव या फिर इंट्रोगेटिव सेंटेंस में ही प्रयोग किया जाता है, अफर्मेटिव में प्रयोग नहीं होता ये। अगला वर्ड है समवेयर। समवेयर जैसे ये था हमारे पास एनीबॉडी और समबॉडी, एनीबॉडी और समबॉडी या एनीवन या समवन, ठीक उसी प्रकार से एनीवेयर और समवेयर भी एक दूसरे के अपोजिट होते हैं। एनीवेयर का मतलब तो इंट्रोगेटिव या नेगेटिव में होता है, उसी प्रकार से समवेयर का प्रयोग जो है वो हमेशा अफर्मेटिव सेंटेंस में होता है। समवेयर का मतलब होता है कहीं, जैसे I lost my ring somewhere, कि मेरी, मैंने कहीं, यानी कहीं पर मेरी अंगूठी गुम हो गई। Somewhere, I have seen him somewhere, मैंने उसे कहीं देखा है। तो समवेयर का मतलब कहीं, तो यहाँ पॉजिटिव सेंस में ये प्रयोग किया जाता है। समवेयर का मतलब भी क्या होता है, कहीं। देखिए सारे वर्ड जो है ये लगभग क्या है, मिलते जुलते हैं, लेकिन इनके जब आप प्रयोग करेंगे या चाहे आप स्पोकन कर रहे हैं, रिटर्न कर रहे हैं, वहाँ आपने इनका अंतर स्पष्ट करना है। नेक्स्ट वर्ड हम लेते हैं एवरीवेयर। एवरीवेयर का मतलब होता है प्रत्येक जगह, हर जगह, हर जगह या प्रत्येक जगह पर, एवरीवेयर जैसे प्रत्येक जगह पर या हर जगह। Just like God is everywhere, God is everywhere, कि भगवान हर जगह विद्यमान है। You can, you can see, you can find hotel anyway, sorry everywhere, यहाँ आप एवरीवेयर का प्रयोग भी आप कर सकते हैं। तो एवरीवेयर का मतलब भी जो है होता है प्रत्येक जगह पर। नेक्स्ट हमारा है एनीथिंग। एनीथिंग भी नेगेटिव सेंटेंस होता है, जैसे कुछ नहीं या कुछ भी नहीं, तो इसके लिए प्रयोग कुछ नहीं या एनीथिंग, कुछ भी मीन्स नेगेटिव सेंस में या फिर इंट्रोगेटिव सेंटेंस में इसका प्रयोग किया जाता है। इस बात का ध्यान रखना। जैसे आई डोंट हैव एनीथिंग, मेरे पास कुछ नहीं है। कई बार एनीथिंग की जगह हम नथिंग वर्ड का भी प्रयोग कर सकते हैं, ये ध्यान रखना है कि ना इसके साथ नथिंग का प्रयोग भी जो है, नथिंग का मतलब भी कुछ नहीं होता है। और एनी नथिंग का मतलब तो सिर्फ ये होता है, नथिंग और एनीथिंग में डिफरेंस सिर्फ ये है कि एनीथिंग का प्रयोग आप इंट्रोगेटिव में भी कर सकते हो, नथिंग का प्रयोग इंट्रोगेटिव में नहीं बल्कि केवल नेगेटिव में ही किया जाता है। ये दोनों में डिफरेंस है। तो स्टूडेंट्स ये थे मेरे आज कुछ 20-22 के लगभग जो है ये वर्ड्स मैंने आज आपको कुछ लिखवाए हैं। ये वर्ड्स बहुत ही कॉमन वर्ड्स हैं और जो हमारे डेली बोलचाल की भाषा में स्पोकन या फिर रिटन इंग्लिश में हमारा इनका बहुत बड़ा योगदान होता है। तो उम्मीद है ये वर्ड्स आपने लिख लिए होंगे, नहीं लिखे तो अपनी डायरी के अंदर जो है इन वर्ड्स को नोट कर लीजिए और इनको याद भी कीजिए, क्योंकि जैसे जैसे आपकी vocab बढ़ती जाएगी, जैसे जैसे आपकी वोकेबलरी जो है वो इंक्रीज होगी, वैसे वैसे ही आपकी स्पोकन और जो रिटन इंग्लिश है वो अपने आप ही आगे से बेटर से और बेस्ट की तरफ होती जाएगी। तो स्टूडेंट्स मेरी इस बात का आपने ध्यान रखना है और बने रहिए मेरे साथ, और बहुत जल्दी हम मिलते हैं एक और नए वीडियोज़ के साथ। तब तक मेरे साथ बने रहिए। Have a nice day. Thank you.